जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग rsi के बारे में बात करेंगे कि rsi क्या होता है तथा किसी स्टॉक का rsi कैसे निकाला जाता है या देखा जाता है, और सबसे बड़ी बात कि किसी स्टॉक का rsi निकाला ही क्यों जाता है या किसी स्टॉक का rsi देखना जरूरी क्यों होता है। इसका जवाब अभी सुन लीजिए। जब हम किसी स्टॉक का चुनाव करते हैं तो उसके पहले उसकी एनालिसिस करते हैं और मिनिमम बारह चौदह पैरामीटर्स होते हैं किसी स्टॉक का एनालिसिस करने के लिए। लेकिन आज के समय में बारह चौदह पैरामीटर्स देखना संभव नहीं है क्योंकि भाग दौड़ वाली ज़िंदगी है, किसी के पास उतना समय नहीं है। फिर भी मिनिमम चार पाँच पैरामीटर्स तो आपको देखने ही होते हैं। उसमें stock price, book value, P ratio और rsi देखना होता है। तो मैं पी रेशियो और बुक वैल्यू पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहें तो प्ले लिस्ट वाले Share Market के फोल्डर में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ rsi के बारे में जानेंगे, क्या होता है rsi, कैसे काम करता है और साथ में rsi किसी स्टॉक का देखा कैसे जाता है, कहां पर उसको चेक किया जाता है, इसके बारे में बताऊंगा। तो बिना देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले समझिए कि rsi होता क्या है। rsi का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। यह जो होता है किसी इंडेक्स के स्ट्रेंथ को बतलाता है। हालांकि यह सिर्फ स्ट्रेंथ को नहीं बतलाता, उसके वीकनेस को भी बतलाता है। यहाँ समझिए rsi kya hai, एक पैरामीटर है जो मार्केट में, किस मार्केट में, Share Market में किसी शेयर के स्ट्रेंथ और वीकनेस को बतलाता है। अर्थात उस अभी जो कोई पार्टिकुलर स्टॉक है वो अभी अप ट्रेंड में है कि डाउन ट्रेंड में, उसको बतलाता है। इसे चौदह दिनों के बेसिस पर आंका जाता है। जनरली जो rsi देखा जाता है उसे चौदह दिनों के बेसिस पर जो आप चेक करते हैं उसमें चौदह दिनों के बेसिस पर ही दिखाता है। और यह जो लोवेस्ट पर तीस पर होता है और हाईएस्ट सत्तर पर होता है। अर्थात rsi का जो लोवेस्ट पॉइंट होता है तीस होता है और जो हाईएस्ट पॉइंट पॉइंट होता है सत्तर होता है। अब एक ग्राफ के माध्यम से मैं आपको समझाता हूं ताकि आपको बातें ज़्यादा और आसानी से समझ में आएंगी। ये समझिए, rsi के लिए मैंने फिगर बनाया हुआ है। आपको थोड़ा अगर नए होंगे तो कुछ अजीब लग रहा होगा, लेकिन अभी जब मैं बता दूंगा तो पूरा बात समझ में आ जाएगा। समझिए, rsi का हाईएस्ट कितना होता है सत्तर और लोवेस्ट तीस। हालांकि सत्तर से भी ऊपर होता है, ये सौ होता है और ये लोवेस्ट होता है तीस से भी नीचे होता है, जीरो होता है। लेकिन rsi कभी जीरो पर जाता नहीं है, तीस के नीचे मुश्किल से ही आता है, पच्चीस के आसपास आता है फिर उठने लगता है। और सत्तर से ज़्यादा नब्बे पंचानवे तक जाता है, लेकिन सौ तक नहीं जाता है, वहाँ से फिर डाउन होने लगता है। लेकिन हम लोग जनरली इसको सत्तर से तीस के बीच में ही लेकर चलते हैं और बीच में मैंने एक स्ट्रेट लाइन खींचा है जिसको मैंने पचास माना है। पचास के आसपास जब किसी स्टॉक का rsi हो तो चिंता की कोई बात नहीं होती है, इसके रेंज में ट्रेड करें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कब होता है, जब इस सत्तर के ऊपर चला जाए या तीस के नीचे चले आए। हालांकि आप किसी स्टॉक में अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किए हैं तो आपके लिए rsi कुछ खास मायने नहीं, नहीं रखता। लेकिन अगर आपको किसी स्टॉक में एंट्री लेना है तब आपको rsi देखना बहुत जरूरी होता है। और साथ ही किसी व्यक्ति को अगर एग्जिस्ट करना है उस स्टॉक से तब उसके लिए rsi देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब ध्यान से समझिए, rsi मान लीजिए तीस से उठना शुरू हुआ, गया सत्तर, फिर सत्तर से डाउन हुआ तीस आया, फिर तीस से उठा सत्तर गया और सत्तर से आया तीस आया। अब अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं अर्थात शेयर को बाई करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको पहले देखना होगा rsi है कहाँ। मान लीजिए अगर rsi तीस के आसपास है तब आपके लिए सही समय है बाई करने का। और जो व्यक्ति बेचना चाहेगा वो देखेगा rsi सत्तर के आसपास है तो उसके लिए ठीक टाइम होता है बेचने का। लेकिन कहाँ ठीक होता है ये मैं अभी बताता हूँ। मान लीजिए rsi तीस के आसपास है, तीस से उठना शुरू हुआ और गया सत्तर के आसपास, सत्तर के आसपास यहाँ पर आया तो क्या यहाँ पर व्यक्ति कोई शेयर बेचेगा? यहाँ पर नहीं बेचना है। समझिए, RSI जब 70 के ऊपर चला जाएगा और वहाँ से जब डाउन होगा, फिर जब 70 के आसपास आएगा डाउन होकर, तो यहाँ पर बेच देना चाहिए। फिर समझिए, मान लीजिए 70 से नीचे आया, 30 आया, 30 से उठा, फिर 70 गया। समझिए यहाँ पर क्या शेयर को बेचेंगे? यहाँ पर नहीं बेचेंगे। 70 से जब ऊपर चला जाएगा और जब डाउन होने लगेगा तब यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग इसको सेल कर देंगे। अर्थात 70 के आसपास जब जा रहा है तब नहीं, 70 के आसपास जब आ रहा है वहाँ पर शेयर को सेल करेंगे। इसी तरह जो लोग इस कंपनी के स्टॉक को बाई करना चाहते हैं उन्हें क्या करना चाहिए कि RSI जब 30 के आसपास आ रहा है तो यहाँ पर बाई नहीं करना है, 30 से नीचे आकर जब उठना शुरू होता है तब यहाँ पर बाई करना है। फिर समझिए, मान लीजिए RSI अभी डाउन आ रहा है, डाउन आ रहा है, 30 के आसपास आया, तो क्या यहाँ, यहाँ पर बाई करेंगे? यहाँ पर बाई नहीं करेंगे। ये 30 से उठना शुरू होगा और फिर जब उठ, ऊपर उठ के 30 के आसपास आएगा तो यहाँ पर बाई कर लेंगे। अर्थात कहने का मतलब यह है कि जब बाई करना हो तो 30 के आसपास नीचे आकर उठेगा तब बाई करेंगे, और जब सेल करना हो तो 70 के ऊपर जाकर डाउन होगा तब सेल करेंगे। तो उम्मीद करता हूं आपको कि RSI आप अच्छे से सीख गए होंगे, कब इसमें एंट्री लेना है, कब एग्जिस्ट करना है, आपको बातें आसानी से समझ में आ गई होंगी। अब समझिए कि किसी स्टॉक का RSI कितना है, कैसे चेक किया जाता है। इन्वेस्टिंग डॉट इन नाम का एक वेबसाइट होता है। जब आप अपने क्रोम ब्राउजर में इन्वेस्टिंग डॉट इन नाम के वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पर किसी स्टॉक को सर्च कीजिएगा, उस स्टॉक का चार्ट ओपन होगा। ओवरव्यू के बगल में चार्ट नाम का एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ कैंडलस्टिक बार नाम का एक ऑप्शन बना हुआ आएगा, उस पर फिर आप क्लिक करेंगे, आपको सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, वहां पर आप RSI सर्च कीजिएगा, उस स्टॉक का RSI खुल कर आ जाएगा। RSI नीचे में आएगा, चार्ट के नीचे में, तो इसी तरह का RSI का ग्राफ बना हुआ आएगा। यहाँ पर आप देख लेंगे कि उस स्टॉक का RSI अभी कहाँ पर है, 30 से 70 के बीच में। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको RSI क्या होता है, कैसे देखा जाता है, कैसे निकाला जाता है, आसानी से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।